Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल Jrtutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने एक मोस्ट इंपॉर्टेंट हिस्ट्री का lecture videos लेकर आ चुका हूं दोस्तों, जिसमें आज के दिन हम लोग पढ़ने वाले हैं हमारे एट्थ स्टैंडर्ड के लिए हिस्ट्री सब्जेक्ट का, जो हमने एक न्यू चैप्टर की ऑलरेडी शुरुआत की थी दोस्तों, जिसका नाम है chapter number 10 armed revolutionary movement. तो आज हम इस पर्टिकुलर चैप्टर का लेक्चर नंबर 4 आपके लिए लेकर आ गए हैं, जो कि अगेन एक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट lecture video होने वाला है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं, सबसे पहले आपको थोड़ा सा हिंट देना चाहूंगा कि इसके पहले हमने देखा कि यार किस प्रकार अलग-अलग लोगों ने अपनी कुर्बानी दी, किस प्रकार उन्होंने हथियार उठाया और ब्रिटिश को खदेड़ने में एक तरीके से पूरी कोशिश की, बहुत सारे लोगों ने अपनी जान की कुर्बानी दी। ये सब हमने इसके पहले के लेक्चर्स में कवर कर दिया है और आज हमारा चौथा लेक्चर है। और आपको बता दूं कि ये जो लेक्चर है इस चैप्टर का आखिरी लेक्चर होगा, यानी कि कुछ टॉपिक्स आज हम डिस्कस करेंगे और पूरा चैप्टर जो है आज कंप्लीट हो जाएगा। तो हमारे साथ बने रहना, वीडियो को एंड तक देख लेना, क्योंकि आज हम बात करने वाले हमारे प्रिय, सबसे ज्यादा हमारे चहीते भगत सिंह के बारे में। ठीक है, तो भगत सिंह क्या थे, उन्होंने किस प्रकार का फाउंडेशन को ज्वाइन किया हुआ था, क्या ऑर्गेनाइजेशन था उनका, क्या करते थे वो, कैसे उनको सजा मिली, ठीक है ना, उन्होंने क्या किया था ऐसा, ये सब चीज़ आज पता चलेगा। तो वीडियो को एंड तक देख लेना दोस्तों। एंड साथ ही में आप प्लेलिस्ट को चेक कर सकते हो, क्योंकि बाकी सब्जेक्ट्स के पूरे जो सिलेबस है हमने पूरा कंप्लीट किया हुआ है, तो आप जाके हमारे वीडियोस देख सकते हो, अच्छी तरीके से पढ़ाई कर लेना, अच्छे से अच्छे मार्क्स को स्कोर करने की कोशिश करना। ठीक है, तो सबसे पहले शुरुआत करेंगे आज टॉपिक की, जिसका नाम है दोस्तों, हमारा जो पहला टॉपिक होगा आज का वो है दोस्तों एच एस आर ए। अब ये एच एस आर ए होता क्या है ये हम लोग डिस्कस करेंगे। ठीक है, एच एस आर ए, तो एच एस आर ए का एक फुल फॉर्म होता है दोस्तों, जिसको हम लोग बोलते हैं हिंदुस्तान, हिंदुस्तान, देखो ध्यान से, ठीक है, इसका एक फुल फॉर्म होता है Hindustan socialist Republican Republican association. ठीक है, यहां पे क्या बोल रहा हूं मैं, Hindustan socialist republican association, this is the full form for HSRA। जो कि होता क्या है नॉर्मली, एक ऐसा एसोसिएशन था, एसोसिएशन था, एक ऐसा ऑर्गेनाइजेशन था जो जनरली जितने भी यंग लोग थे, जैसे कि आप जानते हो कि एक टाइम था तो यंग लोग ने एक तरीके से ठान लिया था कि अब हम हथियार उठाएंगे, अब हम इस आंदोलन को एक हथियार का इस्तेमाल करके और ब्रिटिश को डराएंगे और भगाने की कोशिश करेंगे ताकि हमें इंडिपेंडेंस मिल सके। तो कुछ यंग लोग जो है सोशलिस्ट जो थे वो सामने आए थे यहाँ पे एक तरीके से, और उन्होंने डिसाइड किया था पूरा नेशन वाइड उन्होंने डिसाइड किया था कि एक रिवॉल्यूशन लाएंगे, ठीक है ना, एक ऑर्गेनाइजेशन यहाँ पे रिवॉल्यूशन लाएंगे। तो बहुत सारे यहाँ पे जो यंग लीडर्स थे उनमें से एक थे चंद्रशेखर आजाद, ठीक है, ये तो आप जानते ही होंगे, ठीक है, मैं नाम उनका मेंशन करना चाहूंगा यहाँ पे, ठीक है, आप लोग ध्यान से देख लेना, ठीक है, एक सेकेंड। तो यहाँ पे मैं कुछ व्यक्ति का नाम लिखूंगा, चंद्रशेखर आजाद, ठीक है, उसके बाद आप जानते ही हो भगत सिंह हमारे प्रिय, ठीक है, भगत सिंह, भगत सिंह थे, उनके अलावा और कौन था, उनके अलावा थे राजगुरु और सुखदेव, ठीक है, राजगुरु, सुखदेव और भी उनके साथ कई सारे व्यक्ति थे एक्सेट्रा करके हम लोग लिख देते हैं। तो बेसिकली ये चार जाने माने चेहरे उन ऑर्गेनाइजेशन में शामिल थे। एंड उनका एक ये था कि जितने भी रिवॉल्यूशनरी थे, जितने भी आंदोलनकारी क्रांतिकारी जो थे, वो ये चाहते थे कहीं ना कहीं ये ऑर्गेनाइजेशन फाउंड करने का उनका मकसद यही था कि वो कहीं ना कहीं अपनी आज़ादी चाहते थे। इसके लिए उनको कुछ भी करना पड़े, इसके लिए उनको ब्रिटिश को डराना क्यों ना पड़े, ब्रिटिश लोग को मारना क्यों ना पड़े, हथियार क्यों ना उठाने पड़े, लेकिन वो तैयार थे कि किसी भी तरीके से हमारे देश को ये ब्रिटिश के चंगुल से हमें आज़ाद करना है, आज़ाद करके बाहर निकालना है। तो ये सब चीज़ था। तो एक मीटिंग कंडक्ट हुआ था फिरोज शाह कोटला ग्राउंड, दिल्ली आप जानते ही हो, तो फिरोज शाह कोटला ग्राउंड में यहाँ पे दिल्ली में हुआ था। और उसी में ये यंग जो लोग थे, यंग जो आदमी लोग थे, उन्होंने एक ऑर्गेनाइजेशन बना दिया जिसका नाम था हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन। और इनका मेन मकसद यही था तो कि ये जो ऑर्गेनाइजेशन बनाया गया था इसका एक ऑब्जेक्टिव ये था मेन कि कैसे ना कैसे करके इंडिया को ब्रिटिश के कब्जे से छुड़ाया जाए, ऑर्गेनाइजेशन को चलाया जाए, ठीक है। और साथ ही में कुछ सोशल इकोनॉमिक मुद्दे के ऊपर, ठीक है ना, कुछ इस, और ये जो ऑर्गेनाइजेशन था वो बेसिकली दो मुद्दे के ऊपर सबसे ज्यादा काम करती थी, जो कि था न्याय, जस्टिस एंड इक्वलिटी, एकता और न्याय, ठीक है ना। ये दो चीज होना चाहिए क्योंकि यार सबको जस्टिस मिलना चाहिए, इंसाफ मिलना चाहिए और सबको इक्वल का दर्जा मिलना चाहिए, इक्वालिटी का दर्जा मिलना चाहिए। नहीं तो आप कोई बड़ा आदमी कोई छोटा आदमी जात के नाम से ये सब चीज़ नहीं होना चाहिए, इक्वालिटी होना चाहिए, इस हिसाब से उनका था। और इनका मेन था कि आ, हम किस तरह से जो है ना हथियार को भी इकट्ठा करें। तो इनका एक डिपार्टमेंट था, ठीक है, जो क्या करता था, आर्म्स यानी कि जो हथियार होते हैं उसको इकट्ठा करने में हेल्प करता था। तो एक उन्होंने एक सेपरेट विंग बना के रखा था, यानी कि एक सेपरेट ऑर्गेनाइजेशन ही बना के रखा था, जिसका नाम उन्होंने एच एस आर ए रखा था। उसका नाम भी उन्होंने एच एस आर ए ही रखा था। लेकिन ये जो एच एस आर ए है दोस्तों, इसका नाम था दोस्तों हिंदुस्तान, हिंदुस्तान सोशलिस्ट, हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन, और ए का मतलब था आर्मी। देखो दोनों में फर्क क्या है, ये एक एसोसिएशन था HSRA, Hindustan socialist Republican association एक था, और ये एचएसआरए जो था उन्होंने उसका नाम हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन आर्मी रख दिया। मतलब एक तरीके से ये आर्मी है, ये तो एक ऑर्गेनाइजेशन है, ये तो एसोसिएशन है, लेकिन जो मेन हथियार उठा के जो काम करेंगे एक सेपरेट विंग उन्होंने बना दिया था, और वो एक आर्मी के रूप में था, ताकि वो हथियार से किसी ब्रिटिश को नुकसान भी पहुंचा सके, ब्रिटिश को डरा धमका सके एंड बाकी चीजें कर सके, अपने देश की आज़ादी के लिए कुछ भी कर सके। और उस आर्मी का, ये जो सोशलिस्ट जो रिपब्लिकन आर्मी था एचएसआरए का, उस आर्मी के जो हेड थे, जो चीफ थे उस टाइम पे, वो थे चंद्रशेखर आजाद, ठीक है। कौन थे? चंद्रशेखर आजाद जो थे उसके क्या थे, मुखिया थे, चीफ थे, ठीक है ना। ये सब चीज आपको ध्यान में रखना है। तो अब हुआ क्या था, जब ये चीफ थे उस टाइम पे, उस विंग के, उस डिपार्टमेंट के जो चीफ थे, तो वहां पे बहुत सारे मेंबर्स जो थे अलग-अलग तरीके से आंदोलन कर रहे थे, अलग-अलग तरीके से क्रांति कर रहे थे। तो एक टाइम आया जब भगत सिंह ने और राजगुरु ने, ठीक है ना, भगत सिंह ने और राजगुरु ने बहुत सारे बुलेट्स फायर किए, यानी कि गोली बरसाई, और साथ ही में कुछ ऑफिसर्स थे उनको मारने की कोशिश की। और तो एक ऑफिसर था जिसका नाम था सॉन्डर, ठीक है ना, सॉन्डर करके एक व्यक्ति था ऑफिसर, ब्रिटिश ऑफिसर, तो सॉन्डर को उन्होंने मार दिया, भगत सिंह और राजगुरु ने मिलकर सॉन्डर को मार दिया। और इसी के वजह से, और ये पहली बात तो क्यों मारा, ये जो सॉन्डर थे इनको क्यों मारा, क्योंकि लाला लाजपत राय जो थे उनकी मौत का उन्होंने बदला ले लिया, ठीक है, लाला लाजपत राय की मौत का बदला ले लिया ये सॉन्डर को मार के भगत सिंह ने और राजगुरु ने। फिर उसके बाद क्या हुआ कि गवर्नमेंट ने क्या किया, एक तरीके से अलग अलग बिल्स निकालना शुरू किया, मतलब एक्ट, कानून जिसको बोलते हैं ना, तो ब्रिटिश गवर्नमेंट ने अलग अलग कानून निकाला लेजिस्लेटिव असेंबली में, ठीक है ना। और ये जो कानून था वो लोगों के जो आम इंसान थे उनकी नॉर्मल जो हक होता है, उनका जो सिविल राइट्स होता है ना, आम आदमी का अधिकार, वो भी छीन लिया जा रहा था। मतलब यार ये तो बहुत गलत हो गया कि ब्रिटिश हम पे जुल्म कर रहे हैं, लेकिन यार हमारा जो आम अधिकार है, आम लोगों का जो बेसिक नीड है, जो बेसिक सिविल राइट्स है, वो भी आप छीन लोगे तो हम कैसे अपनी जिंदगी जिएंगे। तो ये सब चीज़ ना भगत सिंह को और उनकी आर्मी को पसंद नहीं आई, तो उन्होंने क्या कर दिया, इसके खिलाफ बहुत सारा प्रोटेस्ट किया गया। और इसी के खिलाफ भगत सिंह ने और साथ ही में बटुकेश्वर दत्त, ठीक है ना, भगत सिंह के बारे में जानते हो, लेकिन उनके साथ में एक और व्यक्ति थे बटुकेश्वर, ठीक है, बटुकेश्वर दत्त करके एक व्यक्ति थे। तो इनके साथ भगत सिंह जी ने क्या किया था, यहाँ पे सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली जो होता है, जहाँ पे ये जो आ, आ, बिल वगैरह पास होते हैं ना जहाँ पे, तो वहां पे उन्होंने क्या कर दिया था, बॉम्ब फेंक दिया था। क्या फेंक दिया था दोस्तों, बॉम्ब को ड्रॉप कर दिया था, बॉम्ब फेंक दिया था सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली। सोचो इतनी हिम्मत। तो भगत सिंह ने और यहाँ पे बटुकेश्वर दत्त ने दोनों ने मिलकर बॉम्ब उसके ऊपर सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली के ऊपर फेंक लिया। और उसी के चलते जब ब्रिटिश को ये सब पता चला कि यार किसका हाथ है इसमें, तो उन्होंने फटाफट से जितने भी रिवॉल्यूशनरीज थे, यानी जितने भी आंदोलनकर्ता, जितने भी क्रांतिकारी लोग थे, उनको अरेस्ट करना धीरे धीरे शुरू कर दिया। और उसी टाइम पे यहाँ पे जो, और उनको ये भी पता चल गया कि यार ये जिनको मैंने अरेस्ट किया, ये जो सॉन्डर जो था, इनकी मौत में भी इनका ही हाथ है, यानी भगत सिंह का इनका हाथ है। तो इस प्रकार से कई सारे व्यक्ति को ये कर दिया गया, अरेस्ट कर दिया गया। और साथ ही में एक वक्त आया जिसका नाम था दोस्तों मार्च 1931, ठीक है ना, यहाँ पे 23 मार्च, ठीक है, 23 मार्च 1931 को, ये डेट आप लोग याद रखना, 23 मार्च को 1931 को यहाँ पे ये हुआ कि ये तारीख को भगत सिंह को और साथ ही में उनके साथ भगत सिंह के साथ राजगुरु और सुखदेव, ठीक है ना, भगत सिंह, राजगुरु, कहाँ गए, कहाँ लिखा है मैंने, भगत सिंह, राजगुरु और सुखदेव, ये तीनों को एक ही साथ दोस्तों डेथ की सजा सुना दी गई। कौन सी डेथ की, जो ब्रिटिश की फेवरेट सजा थी, हैंग टिल डेथ, यानी फांसी की सजा जो है भगत सिंह को, राजगुरु को और सुखदेव को सुना दी गई थी, ठीक है। किधर पे सुनाई थी, लाहौर में, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। लाहौर करके एक जगह था, आज के डेट में पाकिस्तान में है, लेकिन लाहौर हमारे इंडिया का ही पार्ट था पहले, तो वहाँ पे सजा सुनाई दी थी। लेकिन जो चंद्रशेखर आज़ाद जो थे, जो उस टाइम के चीफ थे, किसके, ये जो रिपब्लिकन आर्मी थी उसके चीफ थे, वो किसी न किसी तरीके से वहाँ से भाग गए। लेकिन धीरे धीरे क्या हो गया कि जब भागते गए एंड ये सब चीज़ हुआ, तो उस टाइम पर ना जब एनकाउंटर हो गया उनका, मतलब पुलिस से मुठभेड़ हो गया पुलिस के साथ, और जानते हो आप कि उस टाइम पर जो ब्रिटिश ऑफिसर थे कितने क्रूएल थे, पुलिस ऑफिसर्स कितने क्रूएल थे, तो उन्होंने पुलिस के साथ जब एनकाउंटर हो गया तो उनकी डेथ हो गई वहाँ पर इलाहाबाद में, अल्फ्रेड पार्क, ठीक है, चंद्रशेखर आजाद की भी डेथ हो गई अल्फ्रेड पार्क में, अल्फ्रेड पार्क जो कि इलाहाबाद में आता है, वहां पे जाके उनकी डेथ हो गई, उनका एनकाउंटर हो गया और उनकी भी मृत्यु हो गई वहां पे, ठीक है। अब आता है हमारा नेक्स्ट टॉपिक जो कि बहुत ही बढ़िया टॉपिक है, जिसका नाम है दोस्तों यहाँ पे मैं मेंशन करना चाहूंगा, जिसका नाम है दोस्तों अटैक ऑन चिट्टागोंग, ठीक है। चिट्टागोंग आपको पता ही है, एक जगह का नाम है। तो चिट्टागोंग में किस प्रकार अटैक हुआ आर्मरी के ऊपर, तो ये हम लोग डिस्कस करेंगे। तो उस टाइम पे जो चिट्टागोंग जो था, ठीक है ना, वहां पे जो हेड थे उस टाइम के जो चीफ थे वो थे सूर्य सेन, ठीक है ना, सूर्य कुमार सेन, सूर्य सेन। सूर्य सेन जो व्यक्ति थे वो उस टाइम पे जो चिट्टागोंग यानी कि एक तरीके से आप जानते ही हो, तो वहाँ पे बंगाल में एक तरीके से वो चीफ थे, हेड थे वहाँ पे। और उन्होंने अब एक बहुत सारे रिवॉल्यूशनरी जो थे, यानी कि जो क्रांतिकारी जो लोग हैं, जो अपने ही लाइक देश के लिए अपनी जान भी देने के लिए तैयार है, तो उस प्रकार के कई सारे लोग को अपने साथ में रखा था, जिसमें से आनंद सिंह थे, गणेश घोष थे, ठीक है ना, प्रीतिलता वाडेकर थी, कल्पना दत्ता थी, इस प्रकार के कई सारे लोग थे। तो उन्होंने एक तरीके से एक प्लान बनाया, सूर्य कुमार जो सॉरी माफ़ कीजिएगा, सूर्य सेन ने, तो सूर्य सेन ने एक प्लान बनाया ताकि जो आर्मरी है, ठीक है, चिट्टागोंग में, तो उसके ऊपर अटैक किया जाए। तो ये प्लान के अकॉर्डिंगली देखा जाए तो 18 अप्रैल 1930, ठीक है ना, 18 अप्रैल 1930 में क्या हो गया, अटैक किया गया, ठीक है। 18 अप्रैल 1930 में क्या किया गया, एक तरीके से जो है अटैक किया गया और पूरा का पूरा जो आर्म्स था यानी हथियार था उसको यहाँ पे सीज कर दिया गया चिट्टागोंग के अंदर। और साथ ही में जो टेलीफोन और टेलीग्राम की जो लाइन थी उसको भी कट कर दी गई ताकि कोई कम्युनिकेशन ब्रिटिश वाले आपस में कर ना पाए, क्योंकि अगर आप लाइन कार्ड्स दोगे तो कहीं ना कहीं फोन करके इन्फॉर्म नहीं बता, बता नहीं पाएंगे, यार यार ऐसा हुआ है, ऐसा हुआ है, हमने हमारे जो हथियार है उसको छीन लिए गए हैं, कब्जे में ले लिए गए हैं, तो ये कोई बता नहीं पाएगा। तो टेलीफोन और टेलीग्राम लाइन भी ब्रोक कर दिया था उन्होंने और पूरा का पूरा कम्युनिकेशन सिस्टम को ही ध्वस्त कर दिया था, यानी कि एक तरीके से कहीं ना कहीं कोई आपस में कम्युनिकेट ही नहीं कर पा रहे थे ब्रिटिश वाले, तो बहुत परेशानी हो गई थी। और उसके बाद क्या हुआ, एक ब्रिटिश आर्मी के साथ उनका बहुत ही जबरदस्त लड़ाई हुआ था, थ्रिलिंग फाइट हुआ था एकदम बहुत जबरदस्त तरीके से। और एक 16 फरवरी 1933, ठीक है ना, 16 फरवरी के टाइम 1933 में क्या हो गया, यहाँ पे जो सूर्य कुमार सेन थे, ठीक है, और उसके साथ ही में कुछ जो लीडर्स थे, जैसे मैंने बोला कुछ रिवॉल्यूशनरी थे, जिनमें कुछ ऐसे उनके एसोसिएट्स थे, उनको यहाँ पे पुलिस ने पकड़ लिया, क्योंकि यार ये सब चीज़ धीरे धीरे पता चली जाता है, ठीक है, तो पुलिस ने पकड़ लिया। और सूर्य कुमार सेन और उनके बारह साथी, सूर्य कुमार सूर्य सेन और उनके बारह साथी को सजा दे दी गई, यानी हैंग टिल डेथ, ठीक है, इनको सजा दे दी गई। क्या कर दिया, उनको सजा सुना दी, डेथ पनिशमेंट दे दिया। लेकिन जो कल्पना दत्ता थी, कल्पना दत्ता, उनको ये जो फांसी की सजा है उनको फांसी की सजा नहीं दी, लेकिन लाइफ इंप्रिजनमेंट यानी पूरी उम्र कैद की सजा बोलते हैं ना हम लोग, क्योंकि वो लेडी थी शायद, फीमेल थी इसलिए, तो जो बाकी के मेंबर्स थे उनको सजा दे दी डेथ की, लेकिन जो कल्पना दत्ता थी उनको उम्र कैद यानी जेल में डाल देंगे, उम्र कैद, वैसी सजा सुनाई दी थी। और एक और जो लेडी थी जिनका नाम था प्रीति लता वाडेकर, तो उन्होंने खुद को ही मार दिया, क्योंकि यार वो ये नहीं चाहते थे कि मैं ब्रिटिश के अंडर में जाऊं और ब्रिटिश मेरे को कैद करके रखे या फिर मुझे फांसी की सजा सुनाए, तो मैं ब्रिटिश के हाथों मरने द्वारा मरने से अच्छा मैं अपने हाथों से ही मर जाऊंगी। तो वो प्रीतिलता वाडेकर जो थे उन्होंने खुद को ही मार दिया अपने आप को, ताकि वो पुलिस के चंगुल में ना आ पाए। और यही सब चीज़ चिट्टागोंग में ना एक आग का माहौल क्रिएट हो गया, एक रिवॉल्यूशन, एक आंदोलन आंदोलन बहुत जोर से, ज्वाला बोलते हैं ना, एकदम लोगों के अंदर गुस्सा आ गया इस प्रकार से, और बहुत जोर से आंदोलन बहुत तेज हो गया। और साथ ही में शांति घोष जो थे, सुनीति चौधरी जो थी, ये दो स्कूल गर्ल थी, ठीक है ना, दो स्कूल गर्ल्स जिनका नाम था दोस्तों याद रखना शांति घोष, लिख लो अपने नोटबुक में, शांति घोष और साथ ही में सुनीति चौधरी। ये दो व्यक्ति, दो स्कूल गर्ल्स थे जिन्होंने क्या कर दिया था, डिस्ट्रिक्ट जज, जो जज होते हैं ना ब्रिटिश के जज, डिस्ट्रिक्ट के जज होते हैं, उनको वहां पे मार दिया गया था, ठीक है। और जो यंग गर्ल थी बीना दास, उन्होंने गवर्नर को मार दिया, ठीक है ना। और कन्वोकेशन सेरेमनी हो रहा था कोलकाता यूनिवर्सिटी में, कन्वोकेशन आप जानते ही हो, ठीक है, जो एजुकेशन होने के बाद कन्वोकेशन देते हैं, तो उस टाइप का सेरेमनी हो रहा था कोलकाता यूनिवर्सिटी में, तो उन्होंने गवर्नर को ही सीधा मार दिया, ठीक है ना। किसका नाम, यंग गर्ल, एक छोटी सी लड़की थी, यंग गर्ल थी, ठीक है, जवान लड़की बीना दास करके, छोटी सी लड़की नहीं बोलूंगा, यंग गर्ल बोलूंगा, ठीक है। तो बीना दास करके व्यक्ति थी, उन्होंने क्या कर दिया, उस गवर्नर को मार गिराया। और एक और इंसिडेंट हुआ था उसी दौरान नाइनटीन फोर्टीज़ के आसपास एक बहुत अच्छा इंसिडेंट हुआ था, आपको जानते होंगे सरदार उधम सिंह, ठीक है ना, यहाँ पे मैं लिखता हूँ उनके बारे में, सरदार उधम सिंह, इन्होंने भी एक बहुत बड़ा कारनामा किया था, आप जानते हो, ये भी इसी लाइक ये जो एच एस आर है ना, वहाँ से ही कुछ बिलोंग करते थे। तो आपने इसके ऊपर एक मूवी बनी है सरदार उधम सिंह के ऊपर, वो भी शायद आपने देखा होगा। तो ये जो उधम सिंह थे ना, उन्होंने किसका बदला लिया, आपको पता है एक जलियांवाला बाग मसकर हुआ था, उसमें लगभग लगभग देखा जाए तो more than one thousand two thousand people को ऐसे ही अंधाधुंध गोलियों से मार दिया गया था, ठीक है, जलियांवाला बाग में, ठीक है। प्रोटेस्ट कर रहे थे वो लोग, किसान लोग, ठीक है ना, कानून वापस लेने के लिए, तो उनको बिना किसी नोटिस के ही, मतलब बिना वार्निंग के ही सीधा गोली से भून दिया गया, इतने सारे लोग को एक ही साथ, लाश लाश पड़ी थी, बहुत सारा हो गया था। तो ये सब चीज़ ना बहुत लोगों को पसंद नहीं आई थी। तो उसमें से एक व्यक्ति थे सरदार उधम सिंह, जब ये सब चीज़ उनके उनके आंखों के सामने जब हुई तो उन्होंने बदला लेने का ठा, ठाना था। और उस टाइम पर जिन्होंने ऑर्डर दिया था शूट करने का, जो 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 गवर्नर थे उस टाइम के, जनरल थे, जिसका नाम था डायर, ठीक है, डायर करके एक व्यक्ति थे, उसको लंदन में जाके मारा। सोचो, डायर जो व्यक्ति थे, जो जलियांवाला बाग मैसेकर के जो मेन विलन थे, उसको सरदार उधम सिंह ने लंदन में जाके 1940 को उनके ही देश में जाके मार दिया। और ये फ्रीडम स्ट्रगल जो इंडिया का रिवॉल्यूशनरी था, ये बहुत ज़्यादा तेजी से आगे बढ़ने लगा और रिवॉल्यूशनरी बहुत ज़्यादा अपना जज्बा दिखाया, एंथुसियाज्म, डिटर्मिनेशन हर तरीके से दिखाया और धीरे धीरे ये सब चीज़ हो गया। और जो कुर्बानी जो लोगों ने दी, ठीक है ना, और उसके वजह से ये सरदार उधम सिंह को भी फांसी की सजा हो गई थी, ठीक है। लेकिन जब लोगों ने कुर्बानी दी अपने देश के लिए, तो ये सब चीज़ ब्रिटिश को भी समझ में आने लगा और धीरे धीरे ये सब चीज़ बाकी जो इंडियंस थे इनके पीछे उनको इंस्पिरेशंस का काम करने लगा और धीरे धीरे ये रिवॉल्यूशन बहुत ज़्यादा तेज हो गया। और आप जानते ही हो उसके कुछ सात साल के बाद ही 1947 में ब्रिटिश ने हाथ जोड़ लिया, भाई हम चलते हैं बोरिया बिस्तर बांध के अपने देश में, आप लोग आज़ाद हो आज से, ठीक है। तो इस प्रकार की चीज़ें हो गई। क्लियर है दोस्तों? तो उम्मीद करता हूँ कि यार ये भी चीज़ आपको बहुत ही अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा दोस्तों। तो इसी के साथ हमारा ये जो टॉपिक्स है ये हो गया टोटली हंड्रेड परसेंट कंप्लीट। और इसी के साथ हमारा ये जो चैप्टर है जिसका नाम है chapter number ten armed revolutionary movement, ये भी हो गया टोटली हंड्रेड परसेंट कंप्लीट, ठीक है दोस्तों। तो बहुत ही अच्छा लगा आपसे बातें करके, आपसे लेक्चर्स डिस्कस करके। तो उम्मीद करता हूं कि हमारा ये जो लेक्चर है और ये चैप्टर पूरा आपको अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा।
तो आज का वीडियो समाप्त होता है। ऐसे ही वीडियोस और भी हम लोग लेकर आएंगे आपके लिए, और भी चैप्टर्स लेकर आएंगे, तो आप लोग बस बने रहना, प्यार दिखाते रहना। बाकी के जो सब्जेक्ट्स कंप्लीट हो चुके हैं उसको भी अच्छी तरीके से पढ़ाई करते रहना, जितना हो सके अच्छे मार्क्स को लेके आते रहना, ठीक है। तो वीडियो समाप्त होता है। ये वीडियो आपको कैसा लगा, ये चैप्टर आपको कैसा लगा, प्लीज हमें कमेंट करके बताइएगा, अपनी राय और सजेशन जरूर से दीजिएगा दोस्तों। वीडियो अगर पसंद आया है, अच्छा लगा है तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा दोस्तों, शेयर जरूर से कर देना अपने सारे फ्रेंड्स एंड रिलेटिव्स को, फटाफट से शेयर कर देना दोस्तों। एंड अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना, साथ ही में एक बेल आइकन होता है उसको प्रेस कर देना, ताकि फ्यूचर में हम कभी भी कोई भी वीडियोस को अपलोड करेंगे तो आप लोग को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी, ठीक है फ्रेंड्स। तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए thank you and good bye.